जय हिंद दोस्तों, welcome back to Army Boy YouTube channel. आज हम जीके जीएस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके आर्मी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। टॉप थर्टी क्वेश्चन आपके डिस्कस करेंगे। ये सभी थर्टी क्वेश्चन आर्मी के सभी ट्रेड के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। आपके लिए जो टारगेट रहेगा सत्ताईस क्वेश्चन का आपके लिए टारगेट रहेगा। सभी क्वेश्चन आपको हिंदी और इंग्लिश में देखने को मिल जाएंगे। स्पेशली इंग्लिश वालों के लिए जो है ऑप्शन हिंदी में देखने को मिलेंगे। तो सभी क्वेश्चन मैं बोलूंगा तो आपको सुन के आंसर देना है। रोज सुबह ग्यारह बजे हमारी लाइव क्लास होती है। हो सकता है वीडियो थोड़ी सी लेट डले, तो आपको ध्यान रखना है रोज सुबह ग्यारह बजे हमारी लाइव क्लास रहती है। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। मोस्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा चुका है पिछले साल। प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहां पर स्थित है? ऑप्शन आपके where is the famous Meenakshi temple located, Tiruchirappalli, Madurai, Digboi या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर जो है ये कहां पर स्थित है? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। कहां पर स्थित है? मदुरई में स्थित है। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत की सबसे लॉन्गेस्ट रिवर आपकी पूछी हुई है कौन सी है? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, गंगा सबसे अधिक है। आपको बताना है इसकी लंबाई कितनी है, कमेंट बॉक्स में जरूर इसका आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भारत द्वारा प्रक्षेपित फर्स्ट उपग्रह कौन सा था? भारत द्वारा प्रक्षेपित प्रथम उपग्रह कौन था? Which was the first satellite launched by India? Option आपके चंद्रयान, आर्यभट्ट, मंगलयान या इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। आर्यभट्ट जो था ये पहला क्या था? उपग्रह था भारत का। इसे कब लॉन्च किया गया था? तो उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर को। तो उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर को आर्यभट्ट को जो है लॉन्च किया गया था। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने और मोस्ट इंपोर्टेंट है, मौलिक अधिकारों का उल्लेखन संविधान के किस भाग में किया गया है? जो मौलिक अधिकार हैं जिनकी संख्या कितनी है? छह है। पहले सात हुआ करती थी, इनके काट कर सात छह कर दिया गया है। उनका प्रशिक्षण या फिर उनका उल्लेख जो है संविधान के किस भाग में किया गया है? भाग एक, भाग दो, भाग तीन या फिर भाग चार में। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। भाग तीन में जो है किसका वर्णन किया गया है? आपके भारत में मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। क्वेश्चन नंबर पांच इंपॉर्टेंट है, पिछले साल ये दो से तीन बार क्वेश्चन रिपीट ही रहा था। नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? Nashik is located on the bank of which river? February month में और लास्ट नवंबर मंथ में क्वेश्चन पूछा गया था। यमुना, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी या फिर नर्मदा। नासिक जो है ये किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, बीबी का मकबरा किस शासक ने बनाया था? थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, पर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और साथ में पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Which ruler build the tomb of Bibi, तो बीबी का मकबरा जो है किसने बनाया था? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, आजम शाह ने। आजम शाह ने जो है बीबी का मकबरा बनाया था किसके लिए? अपनी माँ के लिए। माँ का नाम क्या था? माँ का नाम था बानो बेगम, ठीक है। बानो बेगम जी थी ये, ठीक है। इसे थोड़ा सा अच्छे से कर ले लेता हूं। बानो बेगम के लिए, बानो बेगम, बानो बेगम जी थी, इसकी माँ थी और ये किसकी पत्नी थी? औरंगजेब की, ठीक है। औरंगजेब की क्या थी? औरंगजेब की ये पत्नी थी। औरंगाबाद में जो है बीबी का मकबरा स्थित है। क्वेश्चन नंबर, और याद रखें शाहजहां का, शाहजहां का आजम शाह जो था क्या था? पोता था। क्वेश्चन नंबर सात आपके सामने है, लक्षद्वीप समूह स्थित है। Where is the Lakshadweep group located? Bengal की खाड़ी, हिंद महासागर, अरब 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 सागर या इनमें से कोई नहीं? हिंद महासागर। तो सही आंसर क्या रहेगा? हिंद महासागर में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, लक्षद्वीप जो है हिंद महासागर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, प्ले ग्राउंड ऑफ यूरोप के उपनाम से किसे जाना जाता है? Play ground of Europe nickname किस देश का है? इंग्लैंड, स्विट्जरलैंड, नीदरलैंड या फिर इजराइल? इंग्लैंड का, माफ करें, यूरोप का प्लेग्राउंड किसे कहा जाता है? बिल्कुल से ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। स्विट्जरलैंड को प्लेग्राउंड ऑफ किसे कहा जाता है? यूरोप कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, प्राचीन ओलंपिक खेल की शुरुआत कहां पर हुई थी? यहां पर आपके आधुनिक ओलंपिक नहीं पूछे हुए थे जो एथेंस यूनान में हुए थे। यहां से आपका पूछ रहा है जो प्राचीन ओलंपिक हुए थे, एनिसेंट ओलंपिक आपके हुए थे, इनकी शुरुआत कहां पर हुई थी? यूनान, ग्रीस, नीदरलैंड या इनमें से कोई नहीं? बिल्कुल से ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, ग्रीस में इनकी शुरुआत हुई थी प्राचीन ओलंपिक की। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने है, बोरोबुदुर विहार का प्रसिद्ध बौद्ध मंदिर कहां पर स्थित है? फिर से सुन ले, बोरोबुदुर विहार, ये पूरा नाम है एक मंदिर का, बोरोबुदुर विहार। ये एक प्रसिद्ध बौद्ध मंदिर है, ये कहां पर स्थित है? जावा इंडोनेशिया में, पेरिस फ्रांस में, नेपाल काठमांडू में या फिर बीजिंग चीन में।
तो याद रखें, बौद्ध धर्म आपका वैसे तो नेपाल और भारत से संबंधित था, पर यह आपका बौद्ध का सबसे बड़ा मंदिर है जो कि कहां पर स्थित है? जावा इंडोनेशिया में स्थित है। यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 11 से पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। क्वेश्चन नंबर 11 है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्य से होकर गुजरती है? जो आपकी कर्क रेखा है वो भारत के कितने राज्य से होकर गुजरती है? आपकी कैंसर लाइन आपकी होगी। तो 8 राज्य से होकर गुजरती है। यहाँ से आपका राजस्थान, गुजरात आता है, ऊपर राजस्थान से लगती है, फिर मध्य प्रदेश से लगती है, फिर आपकी छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, ठीक है, 1 2 3 4 5 6, पश्चिम बंगाल से आपका आता है त्रिपुरा और मिजोरम। कितने हो गए? एक, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, कितने? 8 राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा। क्वेश्चन नंबर 12 आपके सामने है, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? Who called the Napoleon of India? Bharat का नेपोलियन किसे कहा जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, करवा चुका हूं। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? स्पेशली बात करूं तो पानीपत के तीनों युद्ध आप आपको पता होना चाहिए कब, कहां पर और किसके साथ हुए थे। तो पानीपत का तीसरा युद्ध जो हुआ था 1761 में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। किनके मध्य हुआ था ये भी आपको बता देता हूं, अहमद शाह, ठीक है, अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं के बीच ये हुआ था। जीता कौन था? जिसमें अहमद शाह अब्दाली था वो इसकी क्या रही थी? जीत रही थी, ठीक है, ये आपका जीत गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? Ranthambore national park is located in which state of India? Uttar Pradesh, Gujarat, Rajasthan या फिर हरियाणा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी ने बताया है, राजस्थान में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 15 आपके सामने है, इक्तादारी व्यवस्था या फिर जिसे इक्ता प्रथा भी कहते हैं, इसकी शुरुआत किसने करी थी? इक्तादारी व्यवस्था की शुरुआत किस शासक ने करी थी या फिर इक्ता सिस्टम की जो शुरुआत जो है किस रूलर ने करी थी? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान या फिर बलबन ने? जल्दी से बताइए, इक्ताधारी प्रथा की शुरुआत किसने करी थी?
तो सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। इल्तुतमिश शुरुआत कर रही थी आपकी इकताधारी प्रथा की। क्वेश्चन नंबर 16 है, नेपोलियन बोनापार्ट किस देश का निवासी था? जो नेपोलियन बोनापार्ट था ये किस देश का निवासी था? इंग्लैंड, फ्रांस, नेपाल या फिर रूस का? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, फ्रांस का निवासी था नेपोलियन बोनापार्ट। क्वेश्चन नंबर 17 है, हेमावती नदी किस नदी की सहायक नदी है? फिर से सुन ले, हेमावती राइवर जो है ये किस नदी की ट्रिब्यूटरी नदी है? यमुना, गंगा, कावेरी या फिर गोदावरी। हेमावती नदी जो है ये किस नदी की सहायक नदी है? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, कावेरी नदी की सहायक नदी है। क्वेश्चन नंबर 18 है, वास्को डी गामा कालीकट पहुंचा था। वास्को डी गामा जो है किस सन कालीकट यानी भारत के रास्ते की खोज है किसने करी थी? वास्को डी गामा ने करी थी चौदह सौ अट्ठानवे में। चौदह सौ अट्ठानवे में ये कहां पर पहुंचा था? कालीकट में पहुंचा था। क्वेश्चन नंबर 19 है, दक्ष पृथ्वी का दक्षिणी बिंदु या दक्षिणी ध्रुव कहां पर स्थित है? साउथ पोल आपका पूछा गया है, अर्थ का यह कहां पर लोकेटेड है? ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिक या इनमें से कोई नहीं। पृथ्वी का दक्षिणी बिंदु कहां पर स्थित है? अंटार्कटिका इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, महानदी कहां जाकर गिरती है? जो महानदी है, ठीक है, ये नदी है, नदी का नाम है, ठीक है, महानदी। महानदी राइवर जो है ये कहां पर जाकर गिरती है? अरब सागर में, बंगाल की खाड़ी में, हिंद महासागर में, इनमें से कोई नहीं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मेरे ख्याल से पिछले साल पूछा जा चुका है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है महानदी राइवर। क्वेश्चन नंबर 21 है, होम्योपैथी का जन्म किस देश में हुआ था या फिर होम्योपैथी का जन्मदाता किस देश को कहा जाता है? ग्रीस, जर्मनी, स्विट्जरलैंड या इनमें से कोई नहीं। और होम्योपैथी की शुरुआत या फिर होम्योपैथी जो है ये किसने खोजी थी? ये खोजी थी आपकी सैमुअल, सैमुअल, ठीक है, सैमुअल हनीमैन, ठीक है, सैमुअल हैनीमैन ने जो है होम्योपैथी की खोज करी थी। और किस देश के निवासी थे? आपके जर्मन के निवासी थे या जर्मनी के निवासी, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा।
क्वेश्चन नंबर 22 है, राष्ट्रीय युवा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। National youth day is celebrated 12 अगस्त, 12 जनवरी, 12 दिसंबर या फिर 12 अक्टूबर को। हर साल राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो 12 जनवरी को, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। 12 जनवरी को हर साल राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 23 है, रैबिस का टीका किसने खोजा था? जो रैबिस का टीका है इसे किसने खोजा था? Joseph Stalin, Louis Pasteur, G Marconi या इनमें से कोई नहीं। रैबिस के टीके की खोज किसने करी थी? Louis Pasteur, option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। लुई पास्चर ने रेबिस के टीके की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर 24 है, जल की कठोरता डैश की उपस्थिति के कारण होती है। जो जल की कठोरता होती है किसकी उपस्थिति के कारण आपकी होती है? Calcium carbonate, magnesium carbonate, magnesium bicarbonate या इनमें से कोई नहीं। एक और ऑप्शन आपको देखने को मिल सकता है, पर यहां पर आपको जो है बहुत देखने को मिलेगा, ठीक है। जल की जो कठोरता होती है ये मैग्नीशियम और कैल्शियम, ठीक है, मैग्नीशियम और कैल्शियम बाइकार्बोनेट के कारण होती है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25 है, मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? जो मौलिक कर्तव्य हैं ये किस देश के संविधान से लिए गए हैं? इनका संशोधन जो है मेरे ख्याल से बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जो है इन्हें जोड़ा गया था मौलिक कर्तव्यों को। और ये किस देश से लिए गए हैं? अमेरिका, इंग्लैंड, रूस या फिर नीदरलैंड। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, रूस के संविधान से मौलिक कर्तव्य लिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है, कानपुर में हुए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता कौन था? अलग अलग पूछा जाता है, झांसी से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता था कौन था, दिल्ली से कौन था, यहां से कौन था, ठीक है। तो याद रखें कानपुर से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता कौन था? नाना साहिब थे। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, नाना साहिब जो थे ये कानपुर से अठारह सौ सत्तावन के नेता थे। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? नेशनल एनिमल पूछा हुआ है आपका, इंडिया का शेर, चीता, बाघ या इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता होगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, बाघ जो है ये भारत का राष्ट्रीय पशु है। क्वेश्चन नंबर 28 है, महाभाष्य का संबंध किससे है? महाभाष्य जो है ये किससे संबंधित है? चिकित्सा से, अर्थशास्त्र से, व्याकरण से या इनमें से कोई नहीं।
आपके लिए क्वेश्चन है, आपको बताना है महाभाष्य की रचना किसने करी थी। कमेंट बॉक्स में जरूर इसका आंसर बताइए। और महाभाष्य जो है आपकी किससे संबंधित है? व्याकरण से संबंधित है। यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। फिर से आपको बता रहा हूँ, टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हो। अब आपको सभी जो है सभी की सभी पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएंगी। क्वेश्चन आपके सामने है उनतीस, सर्वप्रथम विश्व कप क्रिकेट खेला गया था। जो पहला विश्व क्रिकेट, क्रिकेट कप खेला गया था वो कब खेला गया था? 1970 में, 1975 में, 1980 में या फिर 1985 में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। सर्वप्रथम विश्व क्रिकेट वर्ल्ड कप जो है 1975 में कहाँ खेला गया था? आपका इंग्लैंड में खेला गया था, ठीक है, इंग्लैंड में खेला गया था। इंग्लैंड में कहाँ खेला गया था? इंग्लैंड में लॉर्ड्स आपने सुना होगा, ठीक है, लॉर्ड्स का मैदान सुना होगा। ये लॉर्ड्स मैदान आपका लंदन में स्थित है। तो लॉर्ड्स को, ठीक है, लॉर्ड्स को क्या कहा जाता है मुझे अब याद नहीं आ रहा, ठीक है, लॉर्ड्स के मैदान को कुछ कहा जाता है, क्रिकेट का कुछ कहा जाता है, ठीक है। और पहला मैच जो आपका कहाँ कब हुआ था? तो पहला मैच आपका सात जून, सात जून 1975 को पहला मैदान हुआ था। किन के बीच हुआ था तो ये भी बता देता हूँ। ये जो है आपका इंडिया और इंग्लैंड के बीच हुआ था, ठीक है, इंडिया और इंग्लैंड के बीच अठारह सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर का पहला विश्व कप हुआ था लॉर्ड्स इंग्लैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कचारी जनजाति का संबंध किस राज्य से है? जो कचारी जनजाति है ये किस राज्य में पाई जाती है? मेघालय, मिजोरम, असम या फिर त्रिपुरा। कचारी जनजाति जो है ये किस राज्य में पाई जाती है? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। कहां पर पाई जाती है? असम राज्य में पाई जाती है कचारी जनजाति। जल्दी से बताइए तीस में से आपके कितने सही थे। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। बाकी अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें। मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें, खुश रहें, खुशियां बांटते रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।